नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth SaGa. Twenty eighth of June two thousand twenty four. थोड़ा सा लेट मैं इवनिंग रैप पोस्ट कर रहा हूँ। इनफैक्ट ये इवनिंग रैप नहीं, Night Wrap हो गया है। दोस्तों बात करें हम लोग निफ्टी बैंक की। निफ्टी बैंक में जिस प्रकार की एक्सपेक्टेशन थी निफ्टी बैंक रीट्रेस कर सकता है, तो वो रीट्रेसमेंट कंप्लीट हो गया है, जैसा कि हमको निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पे दिखाई पड़ा था। जिन लोगों को याद नहीं है दोस्तों तो उनको याद दिला देना चाहते हैं, जब ये चैनल का ब्रेकआउट हुआ था निफ्टी फिफ्टी का, उसके बाद निफ्टी फिफ्टी में भी रीट्रेसमेंट हुआ था और रीट्रेसमेंट कंप्लीट होने के बाद निफ्टी फिफ्टी ने almost from the levels of twenty three five hundred, तेईस पाँच सौ से सीधे सीधे अगर आप देखें तो चौबीस हज़ार के लेवल्स को टच किया है। तो निफ्टी फिफ्टी में ये जो अपसाइड है आफ्टर it's retracement he begin हुई थी। सिमिलर काइंड ऑफ मोमेंटम हम लोग निफ्टी बैंक में भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज के दिन निफ्टी फिफ्टी क्लोज हुआ है ट्वेंटी फोर थाउजेंड के ऊपर, ऑल्दो thirty three thirty four points की नेगेटिविटी ज़रूर थी, प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर थी, बट अभी भी निफ्टी फिफ्टी ट्वेंटी फोर थाउजेंड के ऊपर ही क्लोज हुआ है। सिमिलरली निफ्टी बैंक के बारे में बात रही है, करीब करीब पाँच सौ पॉइंट्स की गिरावट। इनफैक्ट दोस्तों फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड के लेवल्स क्रूशियल थे, जैसे ही वो गिरे बहुत ही तेज़ी से शार्प फॉल दिखाई पड़ी हमको निफ्टी बैंक में। अल्टीमेटली क्लोजिंग हुई है fifty two thousand three hundred forty two पे। Out of twenty three hundred stocks करीब करीब ग्यारह सौ स्टॉक्स डिक्लाइन करते हुए दिखाई पड़ रहे थे। Advancing stocks were twelve fifty plus. Mid cap और स्मॉल कैप स्टॉक्स में आज के दिन बाइंग दिखाई पड़ रही थी। ग्लोबल मार्केट्स के बारे में बात करें, बिल्कुल फ्लैट। डाउ जोन्स पाँच पॉइंट्स, नैस्डैक आठ पॉइंट्स, यूरोपियन मार्केट्स में भी सिर्फ बीस पच्चीस तेईस पॉइंट्स की मूवमेंट है। गिफ्ट निफ्टी दस पॉइंट की नेगेटिविटी शो कर रहा है। आज के टॉप गेनर्स के बारे में बात करें तो आज के दिन भी Reliance was positive two two and half percent के आसपास। दोस्तों ये पॉजिटिविटी एक्सपेक्टेड थी ही, और चूंकि रिलायंस ने अपने टेरिफ्स को बढ़ाया है, ये चीज़ it was very much expected. जैसे ही रिलायंस के थ्री थाउजेंड के लेवल्स ब्रीच हुए थे, यहीं से हम लोग ने ये अज्यूम कर लिया था कि रिलायंस में पॉजिटिविटी कंटिन्यू रहेगी। और दोस्तों थ्री थाउजेंड के levels were the breakout level as we had studied earlier. O N G C, Doctor Reddy's, S B I Life and Tata Motors were the other top, top gainers. Top losers के बारे में बात करें, IndusInd Bank, Bharti Airtel, Axis Bank, I C I C I Bank, Kotak Mahindra Bank, जो कि लास्ट एक हफ्ते में अच्छा खासा रनअप किए थे, वहाँ पर तीनों में हमको आज के दिन थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ी है। बात करें हम लोग लास्ट एक हफ्ते में कौन से स्टॉक्स ने आउट परफॉर्म किया है, उसमें लीड कर रहा है stocks like Doctor Reddy's seven percent up, इसके अलावा UltraTech Cement, Grasim, L T I M and Reliance are the other stocks. Reliance छः परसेंट ऊपर हुआ है लास्ट एक हफ्ते में। वहीं पर लास्ट एक हफ्ते में जिनकी तोड़ाई हुई है उसमें लीड कर रहा है टाटा स्टील, जो कि साढ़े चार परसेंट के आसपास डाउन था। Eicher Motors, IndusInd Bank, Cipla and B P C L were the other top under performers. Interestingly दोस्तों आज के दिन जहां पर पिछले दिन के कंपैरिजन में ज़्यादा डिलीवरी दिखाई पड़ रही है, हायर एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है, उसमें लीड कर रहा है मारुति। इसके अलावा Cipla, Adani Ports, Eicher Motors and Nestle. दोस्तों ये सारे के सारे स्टॉक्स मैं आपके साथ डिस्कस इसलिए करता हूँ कि इन सभी स्टॉक्स के चार्ट्स को आप ओपन करें। जब इनके चार्ट्स को आप ओपन करेंगे, इनका डेटा देखेंगे, इनकी ओपन इंटरेस्ट देखेंगे, ऑप्शन डेटा देखेंगे, तो फिर आपको एक पिक्चर क्लियर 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 होगी, क्रिएट होगी, उसके बेसिस पे आप बाय और सेल के डिसीजन ले सकेंगे। अगर आप मुझसे पूछें कि सर ये कैसे किया जाता है, तो दोस्तों इसके लिए आपको हमें थोड़ा सा समय देना पड़ेगा। You have to actually learn how to do it, and if you want to learn, links are in description, make use of them. अच्छा, इंटरेस्टिंग चीज़ दोस्तों ये है कि आज के दिन डी I Is ने बड़ी हेफ्टी बाइंग करी है। Six six five eight crore worth of stocks की बाइंग हुई है from the side of D I Is, whereas F I Is के बारे में बात करें तो उन्होंने आज ना तो ज़्यादा बाय करा है, ना ज़्यादा, मतलब अच्छा खासा बाय किया है, अच्छा खासा सेल किया है, लेकिन ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछे तो उन्होंने तेईस करोड़ की सेलिंग करी है, जो कि मेरे हिसाब से कोई बहुत हैवी सेलिंग नहीं है। सो ओवरऑल अगर आप देखें तो मार्केट में आज के दिन बाइंग हुई है और प्राइमरली जिन स्टॉक्स में बाइंग हुई है वो सारे के सारे मिड कैप स्टॉक्स हैं। कुछ स्टॉक्स हैं दोस्तों जिनको कि मैं डिस्कस करना चाहता हूं आपके साथ क्योंकि उनमें न्यूज़ है, but again I am telling you, I am not telling you to buy any stock और sell any stock. These are the information which I want to share with you and I want to discuss the charts with you so that you can learn. दोस्तों हम लोग पहले स्टॉक के बारे में बात करते हैं। स्टॉक का नाम है शक्ति पंप। अब दोस्तों शक्ति पंप और किर्लोस्कर ब्रदर्स ये दो स्टॉक्स हैं जिन पे कि आपकी नज़रें होनी चाहिए और इनको स्टडी करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है स्टेट बजट में उन्होंने बोला है कि eight lakh fifty thousand eight point five lakh farmers को वो सोलर पंप्स प्रोवाइड करेंगे, जिसको कि बोलता है बोला जाता है पी एम कुसुम योजना। और उसके लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने फोर्टी टू हंड्रेड करोड़ का एक बड़ा फंड you know side में निहित किया है, जिसके तहत Maharashtra government solar pumps farmers को प्रोवाइड करेगी। अब दोस्तों इतनी बड़ी क्वांटिटी में इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट अगर महाराष्ट्र गवर्नमेंट कर रही है तो दोस्तों यही रीज़न है कि ये सारे के सारे स्टॉक्स बिल्कुल रॉकेट की तरह भाग रहे हैं। स्टॉक का एक इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल था which was sixteen hundred levels. Stock ने इसको ब्रेकआउट करने के बाद तो पीछे मुड़ के देखा ही नहीं। इनफैक्ट पिछले करीब दस दिनों से स्टॉक अपर सर्किट पे ही चले जा रहा है, मतलब कोई रुक ही नहीं रहा है। सो ऐसे में दोस्तों ये स्टॉक थोड़ा सा रनअप तो ज़्यादा कर चुका है, लेकिन जिस प्रकार की अपॉर्चुनिटी है उस प्रकार के हिसाब से तो स्टॉक में आगे भी तेज़ी कंटिन्यू रह सकती है। वहीं पर किर्लोस्कर ब्रदर्स के बारे में बात करें तो किर्लोस्कर ब्रदर्स में अभी रिसेंटली रिट्रेसमेंट हुआ था उन्नीस सौ के लेवल से सोलह सौ, और उसके बाद जब जैसे इसने स्टॉक को ब्रेक इस लेवल को उन्नीस सौ के लेवल को ब्रेकआउट किया है, स्टॉक ने ऑलरेडी ट्वेंटी टू हंड्रेड के हाइज लगा दिए हैं। दोस्तों जिस प्रकार की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर निकल करके आ रही है इस स्टॉक पे भी आपकी नज़रें होनी चाहिए। और यहाँ से स्टॉक में जिस दोस्तों साढ़े lakh farmers is such a massive investment is being done और फोर्टी टू हंड्रेड करोड़ की अपॉर्चुनिटी है। जो सोलर पावर के बिजनेस में है तीन चार कंपनीज हैं, किर्लोस्कर ब्रदर्स हो गया, एक और स्टॉक है जिसको आप स्टडी कर सकते हैं के एस बी पंप्स और शक्ति शक्ति पंप्स ऑफ कोर्स। तो इन तीनों स्टॉक्स को आप स्टडी करो। इनमें से सबसे स्टॉक सबसे अग्रेसिव लग रहा है वो शक्ति पंप। इसलिए एक और भी स्टॉक है जो कि मुझे अच्छा लगता है वो है रोटो पंप, इनको आप स्टडी करिए। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों इंडिया सीमेंट, और इंडिया सीमेंट में मेरा आउटलुक पॉजिटिव था। इंडिया सीमेंट में जो हमने पोजीशन को क्रिएट करा था हमने ट्रेड एनालिसिस के वीडियो में भी आपके साथ डिस्कस किया था। टू एट्टी के लेवल्स पर एक इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल था और हम लोग ने तो इनफैक्ट स्टॉक में इस लेवल पर ही एंट्री कर रखी थी। स्टॉक में पॉजिटिविटी आगे भी कंटिन्यू रहने की उम्मीद है।
आपको मालूम होना चाहिए ये तेज़ी हो क्यों रही है, क्योंकि अल्ट्राटेक सीमेंट ने आ, कंपनी में चौबीस परसेंट का स्टेक बाय किया और जो जो सेलर्स हैं वो राधा कृष्ण दमानी जैसे बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं। लेकिन अल्ट्राटेक सीमेंट ने अगर इस कंपनी को बाय किया है, अल्ट्राटेक जो कि इंडिया की नंबर वन सीमेंट कंपनी है, तो उससे आप समझ सकते हैं इस कंपनी का फॉर्च्यून चेंज हो सकता है। और इंडिया में जिस प्रकार से डेवलपमेंट हो रहा है, ग्रोथ हो रही है, cement companies have no other option than to grow. इसके अलावा जेके टायर्स के बारे में बात करें तो इसमें आज के दिन एक रिसर्च रिपोर्ट आई थी एमके ग्लोबल की, जिसमें कि उन्होंने बोला था कि कंपनी की ग्रोथ के लिए बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि कंपनी की ग्रोथ को फ्यूल कर रहे हैं, कंपनी की ग्रोथ को पुश कर रहे हैं। कंपनी में बहुत सारी टेल विंड्स हैं। When I say tail winds, what do you mean by tail winds? Tail winds मतलब अब देखो सिंपल चीज़ है, दो तरह से हवा चलती है, एक आपके सामने से चलती है, हेड से चलती है, जिसको बोलते हैं हेड विंड, और एक हवा चलती है पीछे से जिसको कि बोलते हैं टेल विंड। तो आप आगे कब कैसे भागेंगे, आगे कब भागेंगे? जब पीछे से हवा चलेगी ना, that is tail wind. अब पीछे से हवा हवा चलने के लिए क्या चाहिए? कुछ ऐसा एनवायरनमेंट चाहिए जो कि आपको पुश करे आगे करने के लिए, है कि नहीं? तो ऐसे बहुत सारे एनवायरनमेंट है, जैसे कि आप देखें ऑटो सेल्स के नंबर बढ़िया जा रहे हैं, कई सारी कंपनीज़ हैं जो कि काफ़ी समय से ऑटो सेल्स में अच्छी खासी सेल्स हो रही हैं, तो कुछ टायर्स भी चेंज करने की ज़रूरत पड़ सकती है, scrapping policies, there are so many events which are happening which are lined up, जिसके चलते कंपनी में अच्छे खासे टेल विंड्स हैं, ऐसा एमके ग्लोबल की रिसर्च रिपोर्ट ने बोला, जिसके चलते stock was up massively today. In fact stock में जिस प्रकार की पार्टिसिपेशन हो रही है, स्टॉक का एक क्रूशियल लेवल है जो कि मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ, वो है चार सौ चालीस लेवल। अगर इसके ब्रेकआउट चार सौ चालीस लेवल्स का ब्रेकआउट होता है, जो कि मुझे लगता है स्टॉक में बहुत ही ईजिली पॉसिबल है, तो यहाँ से ये जो लेवल है, this is the precise level I am talking about, which is nothing but eighty points. When I say eighty points, तो यहाँ से चार सौ चालीस का अस्सी पॉइंट्स हो गया पाँच सौ बीस लेवल। तो जो पहला टारगेट है T one which happens to be five twenty. अगर आप मुझसे पूछें इसकी क्या गारंटी है, भाई गारंटी मैं नहीं दे सकता, I can not give you guarantee. आपको ये चीज़ मैं सिर्फ टेक्निकल्स के बेसिस में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। एक और स्टॉक है दोस्तों जिस पे कि आपकी नज़रें होनी चाहिए, स्टॉक का नाम है H D F C life, जिसमें कि आज के दिन नेगेटिव न्यूज़ थी। कंपनी को एक बड़ा इनकम टैक्स का ऑर्डर मिला है। ऑर्डर मतलब वो नहीं है ऑर्डर कि ऑर्डर मिला ठेका मिला, ठेका वेका नहीं मिला, इनको I T order का डिमांड नोटिस आया है, जिसके चलते इन्होंने उनको पंद्रह सौ करोड़ रुपए भुगतने पड़ सकते हैं। अब पंद्रह सौ करोड़ रुपए भुगतने पड़ेंगे नहीं पड़ेंगे वो तो समय की बात है, क्योंकि जब कभी भी इस तरह की I T demand की नोटिसेज आती हैं तो कंपनीज इनको आ, फाइट करती हैं फाइट करती हैं इनके अगेंस्ट अपना केस लड़ती हैं और जो भी इनकम टैक्स की अथॉरिटीज़ हैं उनके अगेंस्ट केस लड़ा जाता है। फिलहाल दोस्तों स्टॉक के बारे में बात करें तो स्टॉक का जो ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन के रेजिस्टेंस पर स्टॉक जैसे ही आता है स्टॉक गिर जा रहा है। Can you see it here? लेकिन दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें तो यहाँ से स्टॉक ने अगर छह सौ के लेवल्स को ब्रेकआउट किया तो स्टॉक के लिए काफ़ी बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ होगी, क्योंकि उसके बाद स्टॉक में ये ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस ब्रीच हो जाएगा और उसके स्टॉक के लिए छह सौ चालीस, उसके बाद छह सौ अस्सी, सात सौ तक के लेवल्स खुल जाएंगे।
कुछ और भी stocks है दोस्तों जिसको कि आप स्टडी कर सकते हैं, जिसमें कि भारती एयरटेल हो गया जिसने कि दस से लेकर के बीस परसेंट तक अपने टैरिफ्स को बढ़ाया था, रिलायंस हो गया, सी डी एस एल में दोस्तों हमने मॉर्निंग में आपको बताया था ये सी डी एस एल में बोनस की न्यूज़ है, सेकेंड ऑफ जुलाई को बोनस डिक्लेयर किया जाएगा और C D S L was up twenty percent. Again I am telling you guys, जो भी स्टॉक मैं डिस्कस करता हूँ ये मेरा पर्सनल व्यू है, मैं गलत हो सकता हूँ। Please do not buy or sell as per my view. Please do your independent research, do discuss with your financial advisor and be happy. Bye bye for now.